महात्मा गांधी की जयंती पर महात्मा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त राजघाट पर पहुँच चुके हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महात्मा गांधी को नमन किया है, ट्वीट कर गांधी जी और शास्त्री जी दोनों का नमन किया है, लाल बहादुर शास्त्री को भी शत शत नमन किया है। और प्रधानमंत्री ने कहा कि आजादी के अमृत महोत्सव की वजह से इस बार गांधी जयंती और भी प्रासंगिक हो, हो जाती है। प्रधानमंत्री ने आह्वान किया है कि खादी और हैंडीक्राफ्ट के प्रति हमें और ज्यादा जोर देना होगा और इसी इसी तरह से हम जो गांधी जी के सपने थे, जो उनके विचार थे, उसको पूरा कर सकते हैं। आज के इस नए भारत के निर्माण का जब युग है, तो ये विशेष कार्यक्रम राजघाट पर है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर पहुंच चुके हैं। तो राजघाट स्थित बापू के समाधि स्थल पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आगमन हो चुका है। ये सीधी तस्वीरें आप राजघाट से देख रहे हैं। बेहद महत्वपूर्ण है ये क्षण इस लिहाज से भी कि जैसा कि प्रधानमंत्री ने स्वयं कहा कि आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है देश, आजादी के 75वीं वर्षगांठ पर गांधी जी को याद करना, उनके जीवन दर्शन को याद करना, उनके आदर्शों से प्रेरणा पाना और उनके दिखाए मार्ग पर चलना, जिस तरह से वो जिस नए भारत की, जिस विकसित भारत की आ, संकल्पना करते थे, उन सपनों को सच करना आज हम सब भारतीयों का आ, को का एक कर्तव्य है। और ऐसे में जब आजादी का 75वीं वर्षगांठ मनाई जा रही है तो गांधी जी की ये जयंती बेहद विशेष हो जाती है। तो गांधी जी की और शास्त्री जी की जयंती मनाई जा रही है। देश के दो महान विभूतियों की जयंती पर आज राष्ट्र उनको नमन कर रहा है, पूरी दुनिया उनको नमन कर रही है। महात्मा गांधी से सिर्फ हमारा देश नहीं, पूरी दुनिया प्रेरणा पाती है और देश को विकास के पथ पर प्रशस्त करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी उनसे प्रेरणा पाते हैं। और ऐसे में उनके तमाम विचारों को, उनके तमाम दर्शन को उन्होंने नए रूप में प्रतिपादित किया है, चाहे वो स्वच्छता की बात हो, चाहे वो स्वावलंबन की बात हो, स्वदेशी जिसको लोकल फॉर वोकल कहते हैं, चाहे वो अस्पृश्यता छुआछूत की बात हो, तो प्रधानमंत्री उसको सबका साथ सबका विकास के तौर पर लेकर चले हैं।
नारी सशक्तिकरण को प्रधानमंत्री बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तौर पर आगे लेकर चले हैं। तो कुल मिलाकर उन्हीं विचारों को प्रतिपादित किया है, नए रूप में उसको रखा है और नए भारत के, के निर्माण में, नव निर्माण में जिस जिस शक्ति की जरूरत है वो शक्ति, वो ऊर्जा, वो प्रेरणा हम महात्मा गांधी से पा रहे हैं और उसकी अगुवाई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। ये सीधी तस्वीरें आप राजघाट से देख रहे हैं। प्रधानमंत्री।